इंजिनियर्स ने कार की रैड को स्मूध बनाने के लिए सीटिंग अरेंजमेंट को इस तरह से डिजाइन किया कि वो दोनों पईयों के बीच में आ सके लेकिन रैड को स्मूध बनाने के लिए सिर्फ ये डिजाइन काफी नहीं था इंजिनियर्स को चाहिए था एक ऐसा मेकइनि जो रोड में आते हुए गड़े और ब्रेकर्ज के जटको को जहेल सके तो उसके लिए उन्होंने डिजाइन किया एक इस्प्रिंग का मेकैनिसम लेकिन उन्हें चाहिए था एक ऐसा स्प्रिंग जो की लचीला भी हो और टूटे भी ना पर इसमें थी एक बड़ी समस्या सिंगल पैसेंजर का वजन स्प्रिंग पर इतना दबाव नहीं डाल पाता था जो जटको को महसूस होने से रोक सके लेकिन अगर पैसेंजर की संख्या बढ़ा दी जाए तो जटको से कार की बोडी नीचे टकराती थी क्योंकि ये स्प्रिंग लाइटर लोड्स के लिए स्टिफ और हैवी लोड्स के लिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था लो जी आपके एंजिनिरिंग दिमाग के लिए एक समस्या तयार हो गई है चलो चलो दोडाओ अपना दिमाग और बताओ इसको कैसे दूर करें